कन्हान नदी में ब्रिटिश कालीन 144 साल पुराना पुल अपनी जर्जर अवस्था पर आँसू बहा रहा है। बैलगाड़ी के युग में बनाया गया मध्य भारत का सबसे मजबूत कन्हान पुल, जो कि 13 पिल्लर एवं 12 कमाने की तकनीकी से बनाया गया है। वर्तमान समय में इस पुल में जगह-जगह जंगली झाड़ियों ने अपना कब्जा जमा लिया है। 1300 मीटर लंबा यह पुल 1874 में बारह लाख पचास हजार रुपए में बनाया गया था। वर्तमान समय में इस पुल में जगह-जगह जंगली झाड़ियों ने अपना कब्जा जमा लिया है तथा भारी वाहनों की बंदी के बाद भी इस पुल में सतत 24 चक्के से लेकर 44 चक्के के भारी ट्रक 24 घंटे इस पुल से गुजरते रहते हैं, जिसके कारण पुल में कंपन भी होता है। दूसरे छोर पर कन्हान नदी में नए पुल को लेकर 25 फरवरी 2014 को कन्हान नदी में ब्रिटिश कालीन जर्जर पुल के स्थान पर नए पुल का भूमि पूजन तत्कालीन रामटेक सांसद मुकुल वासनिक, केंद्रीय मंत्री ऑस्कर फर्नांडिस के द्वारा किया गया था, परंतु वर्तमान समय तक इस नए पुल का निर्माण कार्य अधूरा पड़ा है, जिसमें प्रशासन 31 मार्च तक पुल को शुरू करने की बात तो कह रही है, परंतु पुल निर्माण की गति देखकर पुल को शुरू होने में लगभग एक वर्ष और लगने की संभावना है तथा प्रशासन भी किसी बड़ी अनहोनी के इंतजार में है।
ये पुलिया को लेके पुलिया डेढ़ सौ साल हो चुका है। ये खतरा है ये पुलिया के ऊपर। कई लोगों ने नेता नगरी ने कई बार मोर्चा निकाले, सेना हो, कांग्रेस हो, भाजपा हो, सभी ने मोर्चा निकाले, गाड़ियाँ बंद किए हैं। उसके बावजूद भी इसमें ओवरलोड गाड़ियाँ चलती है। इसमें अगर चलते वक्त फाइवरेट होती है, अगर आदमी को खतरा ये लगता है कि कब गिर जाए ये पुलिया। अगर ये पुलिया को लेके तो कुछ बोल नहीं रहा। और ये जो है नया पुलिया, जो पुलिया है आने जाने के लिए नया पुलिया बनाया गया है, वो पुलिया को दिया गया है छत्तीस महीने, अब हो चुका है पाँच से छः साल। अभी तक का कोई नेता हो, कोई प्रशासन हो, कुछ हो, कुछ उसके बारे में कोई ध्यान नहीं दे रहा है, कोई कुछ कर नहीं रहा है। कई ठेकेदार आए, कई ठेकेदार चले गए वापस। वो पुलिया जहाँ का वहीं पे है। अगर रोड चालू नहीं है, ये रोड के लिए खतरा है। जल्दी से जल्दी इसको करने के लिए कोशिश करें।
कन्हान पुल को लेकर के हमारे बीच में कांदरी निवासी मिस्टर चंद्रपाल कश्यप उपस्थित हैं और कन्हान पुल को लेकर के इनसे हम कुछ जानकारियाँ कलेक्ट करेंगे। ये बताइए, कन्हान पुल कब बनाया गया था?
कन्हान पुल ब्रिटिश के समय में 1874 के समय में बनाया गया था ये। और इसकी जहाँ तक सुनने में आया है कि सौ साल की उम्मीद रहती है, जो यानी पुल की, जो सौ साल के ऊपर हो चुका है। और ये अभी किस किस परिस्थिति में है वो तो देखने के बाद में समझ में आता है और ये कब तक चलेगा या नहीं चलेगा उसकी कोई उम्मीद नहीं है। अब ये जैसा भी है प्रशासन इसके बारे में जो भी करे करे, नहीं तो चल रहा है ऊपर वाले के भरोसे।
ये है ना।
कन्हान पुल ये सौ साल का था, आज डेढ़ सौ साल पुराना हो चुका है और इसकी आयु भी ख़त्म हो चुकी है। भविष्य में कभी भी ये गिर सकता है और इसकी जो सुरक्षा दीवार बनाई गई थी कन्हान पुल की, वहाँ जंगाड़ी उगी हुई है और इस पर प्रशासन कोई ध्यान नहीं दे रहा है।
कन्हान नगराला ऐतिहासिक पूल लागलेला आहे, जे ब्रिटिशकालीन आहे, ज्याची मुयात खतम झालेली आहे. दीडशे वर्ष पुराणा पुलावरून वाहतूक चालू आहे, कधीही ते कोसळू शकते. त्याच्या विपरीत सहा वर्ष झाले या पुलाला सत्तेचाळीस लक्षाच्या पूल यांनी सँक्शन केला सेंट्रल गव्हर्नमेंटनी, ते अद्याप पूर्ण झालेला नाही आहे. आणि या कामाकरिता सेंट्रल गव्हर्नमेंटमध्ये बसणारे, ज्याला आपण जनप्रतिनिधी म्हणून खासदार पाठवतो, त्यांनी या या कामाकडे दुर्लक्ष केलेलं आहे. जनप्रतिनिधी उदासीन आहे. पण आता महाराष्ट्रामध्ये त्रिकोणती सरकार आलेली आहे, राष्ट्रवादी काँग्रेस, काँग्रेस आणि शिवसेनेची. त्या विद्यमातून आता बिचामध्ये काँग्रेसनी एक आंदोलन घेत घेतलं होतं. त्या आंदोलनामध्ये त्यांना तारीख दिलेली आहे की मार्च महिन्याभरी आम्ही यांना पूर्ण करू. पण अधिकारी वारंवार तारीख देऊन चाल धकल करण्याची भूमिका घेत आहे. त्यामुळे हा पुलाला कधी अगर मोठी हानी पडली किंवा पूल कोसळला, त्याची सर्विस्त जबाबदारी जनप्रतिनिधी घेतील का? स्वराज्य संस्थेमध्ये निवडून आलेल्या जिल्हा नगर परिषदचे अध्यक्ष असो, विधानसभेचे आमदार असो किंवा खासदार असो, ते चाल दखल करण्याची भूमिका घेत आहेत. याकडे कुठेतरी सन्माननीय केंद्र सरकारमध्ये निवडून आलेल्या लोकांनी लक्ष केंद्रित करून या पुलाला त्वरित चालू करण्याची मागणी आम्ही आपल्यामार्फत करीत आहोत.
कन्हान नदी का यह पुल जो कि लगभग 150 साल पुराना हो चुका है तथा इसी पुल की सुरक्षा को देखते हुए 2014 में स्थानीय सांसद मुकुल वासनिक के द्वारा नए पुल का भूमि पूजन किया गया था। इस पुल के भूमि पूजन के पश्चात वर्तमान में छः साल का समय हो चुका है, परंतु फिर भी पुल शुरू नहीं हो रहा तथा पुराना पुल अपनी अंतिम साँसें गिन रहा है। इस प्रक्रिया को लेकर के कई बार स्थानीय नेताओं के द्वारा आंदोलन, धरना प्रदर्शन किया गया, परंतु उसके बाद भी प्रशासन की आँखें नहीं खुल रही हैं। वर्तमान समय में स्थिति को देख करके ऐसा लगता है कि शासन और प्रशासन किसी बड़े, बड़ी अनहोनी होने के इंतजार में बैठे हैं। कैमरामैन विवेक पाटिल के साथ Bimal Tripathi, INBCN news, Nagpur Kanhan.